नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। इजराइल-हमास में जारी जंग के बीच जहां एक तरफ दुनिया बढ़ती नजर आ रही है, वहीं सभी की निगाहें भारत पर है। आर्थिक और सैन्य शक्ति से मजबूत होते भारत के साथ America भी अच्छे संबंध बनाए रखना चाहता है। खुद White House का कहना है कि भारत America का एक strategic partner बना हुआ है। इसमें भारत और भारत सरकार की मर्जी है कि वे दुनिया में चल रहे किसी संघर्ष पर क्या रुख अपनाते हैं। America का यह बयान भारत के वैश्विक स्तर पर मजबूत होते कद का नतीजा है। मीडिया से बातचीत में एक पत्रकार ने इजराइल-हमास जंग पर भारत के रुख पर सवाल पूछा, जिस पर White House के जॉन किर्बी ने कहा कि भारत America का एक जरूरी रणनीतिक भागीदार है। इसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिकी राजकीय दौरे की ओर इशारा किया, जहां प्रधानमंत्री का भव्य स्वागत हुआ। अमेरिकी कांग्रेस को उन्होंने संबोधित किया। इससे दुनिया ने भी भारत की असल ताकत को पहचाना है। किर्बी ने कहा कि अब दुनिया में किसी मसले पर भारत क्या रुख अपनाता है, ये भारत का निजी मसला है। वहीं America भारत को वैश्विक स्तर पर कई वजहों से अपने साथ बनाए रखना चाहता है। मध्य पूर्व के ताकतवर देशों सऊदी अरब और यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ भारत के बेहतर संबंध हैं। Israel के साथ भी भारत के संबंध सामान्य हैं। लगातार बढ़ती आर्थिक और सैन्य ताकत, दुनिया के मैप पर लोकेशन और दुनिया भर में शांति और सुरक्षा के प्रति भारत की प्रतिबद्धता, जिससे America भारत से बैर नहीं चाहता है। बता दें कि White House के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में strategic communication coordinator John Kirby ने कहा कि भारत के साथ America अपने संबंधों को और भी मजबूत कर रहा है। भारत के बढ़ते कद का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि America प्रतिबंधों के बावजूद भारत ने रूस के साथ अपने रिश्ते बरकरार रखे हैं।